नमस्कार, स्वागत है आपका Market Roundup के एक और ब्रेक फ्री सेगमेंट में। और अगले आधे घंटे में हम आपको बताएंगे आज के पूरे मार्केट का हाल। हमारे साथ एक्सपर्ट जुड़ेंगे जो आपको बताएंगे कल के लिए रणनीति, और इसी के साथ ही साथ आप भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। लगातार जो टोल फ्री नंबर आपके स्क्रीन पर फ्लैश होगा, आप उस पर कॉल कर सकते हैं और हमारे एक्सपर्ट रहेंगे हमारे साथ आपकी क्वेरीज को एड्रेस करने के लिए। लेकिन फिलहाल एक बार मार्केट का एक अपडेट ले लेते हैं। आज बाजार आखिरी आधे घंटे में निन्यानवे पचास के पार बंद हुआ और Sensex में भी एक सौ सात अंकों की बढ़त देखने को मिली है। Nifty एक बार फिर दस हजार के जादुई आंकड़े के पास पहुंच गया है। कमजोर ग्लोबल संकेतों के बावजूद भारतीय बाजार आज दिन के शिखर पर बंद हुए। Nifty एक बार फिर निन्यानवे पचास के पार बंद हुआ। पूरे दिन बाजार का एक्शन समझने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट।
नॉर्थ कोरिया पर संयुक्त राष्ट्र की बैठक के बाद ग्लोबल बाजारों का आज मूड बिगड़ा हुआ था। एशियाई बाजारों की कमजोर या फिर फ्लैट शुरुआत हुई। आशंका थी कि नॉर्थ कोरिया का जिन बाजार पर हावी होगा, लेकिन हुआ बिल्कुल उल्टा। बाजार मजबूती के साथ खुले और बढ़ते ही चले गए। हालांकि पहले कुछ घंटे के अच्छे कारोबार के बाद बाजार दोपहर में अचानक लाल निशान में फिसल गया, लेकिन इसके बाद बाजार की चाल चढ़ते दिन के साथ आगे बढ़ती गई। कारोबार खत्म होने पर Sensex सौ अंकों से ज्यादा चढ़कर बंद हुआ। Nifty नौ हजार नौ सौ पचास के आंकड़े के पार बंद हुआ। हालांकि जानकार निवेशकों को सतर्क रहने की सलाह दे रहे हैं।
हाँ, तो पहले सत्तानवे सौ पे आएगा थोड़ा सा सपोर्ट जो हमें लगता है, which was the previous June top, but we think ninety seven इस बारी जरूर टूटेगा and you could get levels closer to ninety four hundred. तो ninety two to ninety four is where we think the market may find some sort of very good support. और you know एक ये जो यूफोरिक यूफोरिक बाइंग जो चल रही है उसमें फॉरेनर्स are not participating, और वो बता रहा है कि globally E T F exits are now very high in the emerging markets. तो कॉशियस रहना जरूरी है यहाँ पे, because risk rewards उतना फेवरेबल नहीं है।
बेस्ट पार्ट जो मार्केट अभी देख रहा है, एक तो बेटर मानसून सही, पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन अपनी जगह पर है, बट जो ऑटो सेल्स नंबर आया एम एस सी वी सेगमेंट के वो काफ़ी इंकरेजिंग थे एंड मैन्युफैक्चरिंग डेटा जो आया अगस्त मंथ का वो भी काफ़ी इंकरेजिंग था। तो market is taking cue from that that things are improving on the bottom line और इसलिए एक मतलब लिक्विडिटी बेस्ड तेजी बननी चाहिए। एंड मोस्ट प्रोबेबली जिस तरीके से बाइंग ट्रैक्शन देखने को मिल रहा है, be it you know N B F C space, financial space और कैपिटल गुड्स सेगमेंट में, कंस्ट्रक्शन सेगमेंट में, मुझे लगता है कि न्यू हाई बन जाना चाहिए सीरीज में।
बाजार में आज सीमेंट शेयरों ने जोश भरने की कोशिश की। खबरों के मुताबिक कंपनियों ने मुंबई में सीमेंट के दाम सत्ताईस रुपए प्रति बोरी तक बढ़ा दिए हैं। इस खबर के बाद सीमेंट कंपनियों में उछाल दिखा। सीमेंट कंपनियों के अलावा Coal India, Tech Mahindra में भी ढाई से तीन परसेंट का उछाल दिखा।
इसके उलट इंटरकनेक्ट चार्ज खत्म होने की अटकलों के बीच आज टेलीकॉम शेयरों की जमकर पिटाई हुई, लेकिन ग्लोबल अनिश्चितता से बाजार का हौसला कम नहीं हो रहा है। जानकारों की माने तो कल Nifty दस हजार के जादुई आंकड़े को पार कर सकता है। Bureau report, Zee Media.
तो कल की कमजोरी के बाद आज बाजार में शानदार रिकवरी देखने को मिली है। ये था पूरा मार्केट अपडेट आपके लिए। लेकिन एक बार विदेशी संस्थागत जो हैं उनके भी आंकड़ों पर नजर डाल लेते हैं। विदेशी जो निवेशक हैं उनके आंकड़ों पर नजर डालें तो आज उनकी तरफ से बिकवाली हुई है, करीब तीन सौ उन्यासी करोड़ की बिकवाली विदेशी निवेशकों की तरफ से देखने को मिली है। और घरेलू निवेशकों की बात करें तो कल की बिकवाली के बाद आज इनकी तरफ से खरीदारी हुई है, करीब चार सौ सत्तर करोड़ की खरीदारी आज घरेलू निवेशकों की तरफ से हुई है। तो ये थे संस्थागत आंकड़े। लेकिन एक बार कल जो होने वाले इवेंट्स है उस पर भी नजर डाल लेते हैं। कल दो I P O आएंगे जिस पर कि बाजार की नजर होगी। डिक्सन टेक का I P O कल आएगा और इसके अलावा भारत रोड नेटवर्क्स का भी I P O आएगा। ये I P O आठ सितंबर तक खुला रहेगा और इस I P O के जरिए भारत रोड नेटवर्क्स की छह सौ करोड़ रुपए जुटाने की योजना है। कंपनी के बारे में भी हम, कारोबार के बारे में भी हम आपको कुछ बता देते हैं। रोड हाईवे प्रोजेक्ट्स बनाने वाली कंपनी है और उसका रखरखाव करने वाली भी कंपनी है और फिलहाल कुछ छह बी ओ टी प्रोजेक्ट्स पर कामकाज जारी है इस कंपनी का। श्रेय इंफ्रा ग्रुप की कंपनी है जिसके चलते वो कंपनी भी कल फोकस में रहेगी। भारत रोड नेटवर्क्स के I P O की डिटेल्स आपको दे दी गई है, लेकिन डिक्सन टेक ये भी I P O कल होगा जिस पर कि हमारी नजर होगी। आ, इसका प्राइस बैंड करीब सत्रह सौ साठ से सत्रह सौ छियासठ प्रति शेयर का प्राइस बैंड है और इस I P O के जरिए भी कंपनी की छह सौ करोड़ रुपए जुटाने की योजना है। ये जो कंपनी है ये कंज्यूमर ड्यूरेबल क्षेत्र की कंपनी है, C F L, L E D bulb, L E D T V, washing machine बनाने वाली कंपनी है। तो ये दो I P Os कल खुलेंगे जिस पर कि हमारी नजर होगी। रुचित हमारे साथ जुड़े हैं आपके सवालों का जवाब देने के लिए, लेकिन रुचित सबसे पहले ये जानना चाहेंगे कि हमारे पास काफी सारे क्वेरीज आ रही हैं इन दोनों ही I P O से रिलेटेड, भारत रोड नेटवर्क्स और डिक्सन टेक। अपने क्लाइंट्स को क्या सजेस्ट कर रहे हैं इन दोनों ही I P O से जुड़े जो भी क्वेरीज आ रही है, आप क्या सजेस्ट कर रहे हैं?
हाँ, good evening. I think जो भारत भारत रोड का जो I P O I think यहाँ पर एक बार हम लोग निवेश करने का सलाह दे रहे हैं क्लाइंट्स को, और दूसरा जो I P O जो, जो है उसमें भी हम लोग एक बार निवेश करने की सलाह दे रहे हैं।
green
But I think overall fundamentals हम लोग को देखने पड़ेंगे। I think being technical analyst Bharat uh, जो है मुझे I think यहाँ से एक बार ठीक लग रहा है, इसमें निवेश करके चल सकते हैं एक बार।
hmm ओ ओके, तो ये दो आ, आ, राय आती हुई भारत रोड में और डिक्सन टेक में। आ, लेकिन एक और ग्रुप वाडिया ग्रुप के शेयर्स भी फोकस में है काफी लगातार। बॉम्बे डाइंग, बी बी टी सी और नेशनल पेरोक्साइड, ये कुछ ऐसे शेयर्स हैं वाडिया ग्रुप की कंपनी के जिनमें लगातार तेजी देखने को मिल रही है। पिछले एक महीने में शानदार रिटर्न भी देखने को मिले हैं। बॉम्बे डाइंग पर देखें तो सत्तर परसेंट से ज्यादा ये स्टॉक चल चुका है। बॉम्बे बर्मा में भी बीस परसेंट की तेजी देखने को मिली है बीते बीते एक महीने में।
इसमें कोई काफ़ी सारी खबरें भी आ रही हैं। मेन जो तेज़ी थी वो बॉम्बे डाइंग में देखने को मिली है, सेवेंटी परसेंट ये स्टॉक चल चुका है और यहाँ पर नॉन कोर एसेट्स बेचने की खबर आ रही है। रियल एस्टेट कारोबार में भी ग्रोथ देखने को मिल रहा है। इनका जो एक सेगमेंट है पी एस एफ, यानी कि एक ये फाइबर स्टेपल फाइबर बनाती है कंपनी, वहाँ पर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाने की बात चल रही है जो कि काफ़ी पॉजिटिव है कंपनी के लिए। इसकी वजह से बॉम्बे डाइंग में लगातार एक तेजी देखने को मिल रही है और उसी के चलते बॉम्बे बर्मा में भी तेजी है। यहाँ पर कुछ प्रमोटर्स की तरफ से शेयर भी खरीदे गए हैं और इसके अलावा बॉम्बे डाइंग में कंपनी की करीब पंद्रह परसेंट हिस्सेदारी हिस्सेदारी है, तो इसका भी इम्पैक्ट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसके अलावा नेशनल पेरोक्साइड, ये भी वाडिया ग्रुप की कंपनी है, यहाँ पर भी कुछ इंटरकनेक्शन है। इसके अलावा कंपनी के रिजल्ट्स भी काफी अच्छे हैं। क्वार्टर वन के रिजल्ट देखें तो मुनाफे में पचास परसेंट का जंप देखने को मिला है। तो वाडिया ग्रुप की तमाम कंपनीज जो है वहां पर अच्छी खासी तेजी देखने को मिली है। रुचित, टेक्निकल राय आपसे जानना चाहेंगे, इस वक्त जो शानदार तेजी देखने को मिल रही है इन तमाम शेयरों में, आप क्या इस लेवल पर सजेस्ट करेंगे फ्रेश निवेश के लिए? बॉम्बे बर्मा, बॉम्बे डाइंग और नेशनल पेरोक्साइड काफी ज्यादा चल चुके हैं ये स्टॉक पिछले कुछ हफ्ते महीने में।
I think Bombay Bombay Dyeing की अगर बात करें तो एक स्टॉक हम लोगों ने स्टॉक में देखा था कि पचासी का लेवल जब स्टॉक ने ब्रेक किया था उसके अंदर हम लोग वन वे तेजी देखी जो एक सौ चालीस, एक सौ चौवालीस तक स्टॉक को लेके आए। तो I think यहाँ पर मुझे अवॉइड की सलाह रहेगी। बट बी बी टी सी के अंदर बॉम्बे बर्मा ट्रेडिंग कॉर्पोरेशन के अंदर हम लोग एक बार पोजीशन बना के चल सकते हैं। I think upside अभी भी इंटैक्ट है स्टॉक के अंदर।
ji
I think यहाँ से ग्यारह सौ पचास बारह सौ तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। तो I think एक बार बॉम्बे बॉम्बे बर्मा के अंदर पोजीशन बना के चलिए। बॉम्बे डाइंग को एज ऑफ now avoid कीजिए, काफी मूवमेंट ऑलरेडी हो चुका है।
हम्म
बी बी टी सी के अंदर एक बार पोजीशन बना के चल सकते हैं करंट लेवल्स पे।
ओके, तो ये राय आती हुई रोहित की तरफ से बॉम्बे डाइंग, बॉम्बे बर्मा और नेशनल पेरोक्साइड। अब कुछ ट्रेडिंग पिक्स भी ले लेते हैं फटाफट से। काफी सारे आपके लिए कुछ जानकारों ने ट्रेडिंग पिक्स भी भेजे हैं। अगले दस से पंद्रह दिन के लिए अगर आपको निवेश करना हो तो यहाँ पर आप निवेश कर सकते हैं। पहला जो है वो कैडिला में है। कैडिला में आप खरीद के चलिए, पाँच सौ साठ के लेवल्स आपको देखने को मिल सकते हैं। दूसरा कॉल आया है वोल्टास पर, वोल्टास में आप खरीदारी कर सकते हैं और यहाँ पर आपको पाँच सौ सत्तर तक के लेवल्स दे, देखने को मिल सकते हैं। स्टॉप लॉस पाँच सौ का सुझाव है। और तीसरा कॉल एन आई I T take पर आया है, यहाँ पर भी आप खरीदारी करके चल सकते हैं। पाँच सौ पैंसठ तक के लेवल्स आपको यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। तो ये थी ट्रेडिंग पिक्स कुछ आपके लिए, लेकिन फटाफट से दर्शकों को भी शामिल कर लेते हैं। हमारे साथ दिल्ली से अर्चना जी जुड़ी हैं। अर्चना जी नमस्कार, पूछिए। अर्चना जी आपको आवाज आ रही है? चलिए, उनसे संपर्क नहीं हो पा रहा है। आ, उनका सवाल है हमारे पास, बैंक ऑफ बड़ौदा के शेयर्स इनके पास हैं, नौ सौ शेयर्स एक सौ अड़तीस के लेवल्स पर इन्होंने आ, ले लिए हैं। मेरे ख्याल से हाल ही की खरीद लग रही है इनकी। आ, रोहित क्या राय देंगे बैंक ऑफ बड़ौदा में एक सौ अड़तीस फिलहाल हाल ही की खरीद लग, लग रही है, Hold Hold करने की राय देंगे क्या बैंक ऑफ बड़ौदा को आप?
I think पूजा बिल्कुल बैंक ऑफ बड़ौदा में Hold करके चल सकते हैं। करंट लेवल्स पे ही इन्होंने I think buying की है और अगर ये, uh, हम लोग ने स्टॉक के अंदर काफ़ी एक अच्छा अपसाइड देखा था, उसके बाद में एक हेल्दी करेक्शन हम लोग स्टॉक के अंदर अभी देख रहे हैं। तो I think जो स्टॉक करंट लेवल्स पे जहाँ पे ट्रेड कर रहा है काफ़ी स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन है स्टॉक की। और अगर हम लोग रिट्रेसमेंट की बात करें तो काफ़ी एक सेवेंटी वन पॉइंट एट की स्ट्रॉन्ग रिट्रेसमेंट सपोर्ट पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो I think bounce expect कर सकते हैं स्टॉक के अंदर। करंट लेवल से अगर कोई बाउंस होता है स्टॉक के अंदर तो वन सिक्सटी तक एक बार मूव देख सकते हैं हम लोग स्टॉक के अंदर। तो I think definitely एक बार Hold करके चलिए, एक सौ तीस रुपये का एक स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलिए क्लोजिंग बेसिस पे और वन सिक्सटी के टारगेट के लिए बैठ सकते हैं।
ओके, तो Hold करके चलिए, आपको एक सौ साठ तक के लेवल से स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। अगले दर्शक जमशेदपुर से जुड़े हैं, रितेंद्र जी ने कॉल किया है हमें। नमस्कार रितेंद्र,
हाँ, good evening ma'am.
Good evening, पूछिए क्या जानना चाह रहे हैं आप?
हाँ मैम, मैं जानना चाहता हूँ कि मेरे पास टाटा मोटर डी वी आर के शेयर हैं, तीस शेयर हैं दो सौ छप्पन पर, और मैं छः महीना से ज़्यादा Hold कर सकता हूँ।
ओके ओके ओके, तो अभी आप और समय दे सकते हैं क्या इस शेयर को?
हाँ, छः से एक साल दे सकता हूँ। और एक शेयर है मैम, अरविंदो फार्मा, पंद्रह शेयर है छः सौ जी पंद्रह शेयर है छः सौ तेरह के भाव से।
अरबिंदो फार्मा है आपके पास, छह सौ तेरह के भाव पे पंद्रह शेयर्स आपने लिए हैं, ठीक है, दोनों पे ही राय दिलवा देते हैं। रोहित, टा, टाटा मोटर्स डी वी आर पे इनका सवाल है। आ, इन्होंने दो सौ छप्पन के लेवल पर ले लिया, काफी लंबा समय दे चुके हैं और नुकसान भी इनको हो रहा है, लेकिन अगले छह से एक साल के लिए और Hold, छह महीने से एक, एक साल के लिए और Hold कर सकते हैं, इस पे क्या राय देंगे? और औरबिंदो फार्मा, यहाँ पर इनको मुनाफा हो रहा है, छह सौ तेरह तेरह के लेवल पर इन्होंने लिया था और सेवन फोर्टी थ्री के आसपास ये स्टॉक इस वक्त ट्रेड कर रहा है। क्या सजेस्ट करेंगे दोनों ही शेयरों पर आप?
देखिए, अगर पहले टाटा मोटर्स की हम लोग बात करते हैं, टाटा मोटर्स के अंदर इन्होंने काफ़ी ऊपरी स्तरों पे निवेश किया है।
हम्म
देखिए, दिग्गज कंपनी है नो डाउट, बट टेक्निकली हल्का सा वीकनेस हम लोग को स्टॉक में दिख रहा है। ओवरऑल अगर बात करें तो दो सौ रुपये का एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है टाटा मोटर्स के अंदर। अगर वो ब्रेक कर जाता है तो इसमें दिक्कत बड़ी बात हो जाएगी। बट अगर कोई भी यहाँ से बाउंस आता है स्टॉक के अंदर तो एक बार हम लोग वापस टू एटी के लेवल्स हम लोग टाटा मोटर्स के अंदर आने वाले समय में देखने को मिल सकते हैं। बट थोड़ा समय देना पड़ेगा इनको अपने इन्वेस्टमेंट के लिए।
हम्म
तो I think Tata Motors को एक बार दो सौ रुपये के स्टॉप लॉस पर Hold कीजिए टू एटी के स्टॉप टारगेट के लिए। और जो उनका दूसरा स्टॉक है औरबिंदो फार्मा, I think यहाँ पर तो इनको डेफिनेटली Hold करने की सलाह रहेगी, काफ़ी अच्छे मुनाफे में बैठे भी है।
हम्म
तो I think एक बार सिर्फ एक जो छोटा सा लेवल रहेगा seven sixty five seven seventy का, एक लेवल अगर वो ब्रेक कर जाता है औरबिंदो फार्मा के अंदर तो एक यहाँ से फ्रेश अपसाइड में हम लोग स्टॉक के अंदर देख सकते हैं, जो स्टॉक को करीब करीब आठ सौ से लेके आठ सौ बीस तक लेके जा सकती है।
हम्म हम्म हम्म
और अरविंदो ऐसे ही एक स्टॉक है I think pharma sector के अंदर जिसने आउट परफॉर्म किया है कंपेयर टू अदर्स, तो बिल्कुल Hold करने की सलाह रहेगी।
ओके, करेक्ट,
एक बार स्टॉप लॉस जो रहेगा अरविंदो के अंदर भी इनको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस सेवन twenty का मेंटेन करके चलना पड़ेगा। अगर सेवन ट्वेंटी का स्टॉप लॉस कट जाता है तो एक बार अपना मुनाफा वसूल कर ले। तो दोनों ही स्टॉक में Hold की सलाह रहेगी।
ओके हम्म तो दोनों ही स्टॉक में Hold करने की सलाह। और औरबिंदो फार्मा सेवन ट्वेंटी के स्टॉप लॉस के साथ Hold करिए। अगर ये सेवन सिक्सटी के लेवल्स को भी ब्रेक करता है तो आगे और भी अच्छी तेजी इस स्टॉक में देखने को मिल सकती है। कल्याण चलते हैं, वहां से निरुपमा जी जुड़ी हैं हमारे साथ। नमस्कार निरुपमा जी, पूछिए।
Good evening ma'am.
Good evening.
Actually मेरे पास थाउजेंड शेयर है Garden Silk at the rate of thirty nine point fifty पैसे।
ओके,
तो मेरा मैं थ्री मंथ से Hold कर रही हूँ, तो अभी आगे क्या करूँ, उसको Hold करूँ या उसको Sell करूँ?
बिल्कुल राय दिलवा देते हैं। रोहित, गार्डन सिल्क के शेयर्स हैं इनके पास, इन ये तीन महीने से Hold कर रही हैं, हल्का नुकसान इनको जरूर हो रहा है, लेकिन आज देखिए गार्डन सिल्क में करीब दस परसेंट तक की तेजी देखने को मिली थी। क्या आगे ये तेजी बरकरार रहेगी? Hold करें शेयर को?
आ, बिल्कुल Hold करके चल सकते हैं। I think पूरे सेक्टर में ही हम लोग काफ़ी अच्छी बाइंग देख रहे हैं।
हम्म
अगर हम लोग देखें अरविंद, उसके बाद में रेमंड, काफ़ी अच्छे स्टॉक्स में ही पूरे सेक्टर में ही बाइंग है, तो I think बिल्कुल Hold करके चलना चाहिए। ऊपर की तरफ इमीडिएट जो रहेगा रेजिस्टेंस, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस वो फोर्टी रुपीज़ का है। अगर फोर्टी रुपीज़ अगर स्टॉक निकलने में कामयाबी आता तो फोर्टी थ्री से फोर्टी फोर के जो टारगेट है इसमें इंटैक्ट हो जाएंगे। और करीब करीब I think एक थर्टी फोर से लेकर थर्टी थ्री के बीच में इसको काफ़ी अच्छा सपोर्ट है, तो वहाँ पर एक बार अपना स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलिए और ऊपर की तरफ फोर्टी ब्रेक करने का इंतजार कीजिए, और फोर्टी ब्रेक कर जाता तो फोर्टी थ्री के टारगेट के लिए बैठ सकते हैं थर्टी फोर के स्टॉप लॉस पे।
हम्म ओके, तो ये राय आती है गार्डन सिल्क में Hold करने की राय होगी, लेकिन स्टॉप लॉस यहाँ पर जरूर मेंटेन करिए। जोधपुर चलते हैं, हितेश जी ने वहां से कॉल किया है हमें। Good evening Hitesh.
जी, मैंने रेलिगेयर इंडस्ट्रीज के तीन सौ शेयर्स लिए हुए हैं तिरानवे के लेवल पे।
काफी ज्यादा नुकसान, जी नुकसान काफी हो चुका है।
तो तो अभी इसको Hold करना निकलना चाहिए, और उसके बाद में तीन सौ मैंने पचासी के लेवल पे भी ले रखे हैं।
अच्छा ओके, तो आप क्या बने रहना चाह रहे हैं स्टॉक में?
जी, मेरा तीन महीने तक तो मैं बने रह सकता हूँ, लेकिन आपकी राय जानना चाहता हूँ कि इसमें बने रहना ज़्यादा बेहतर होगा या इससे निकल जाना बेहतर होगा।
हम्म राय दिलवा देते हैं। रोहित, रेलिगेयर में आ, में इनकी खरीद थी, रेलिगेयर एंटरप्राइजेस में नुकसान काफी हो चुका है इनको, तिरानवे के लेवल्स पे इन्होंने लिया था और आज भी स्टॉक में तीन परसेंट की कमजोरी थी। क्या सजेस्ट करेंगे, एग्जिट कर लें स्टॉक से और कोई और शेयर आप इनको सजेस्ट करेंगे क्या?
रेलिगेयर में हम लोग ने एक वन साइड हम लोग ने एक पैनिक देखा है काउंटर के अंदर। I think दो सौ ढाई सौ रुपये के लेवल से जब काउंटर टूटा था तो अभी करंट लेवल से फोर्टी टू पे आ गया, काफ़ी ऊपर की इनकी बाइंग है, ऑलरेडी आधा भाव इनका हो चुका है। बट अगर चार्ट्स की बात करें तो एक काफ़ी ओवर सोल्ड जोन में ट्रेड कर रहा है। I think bounce expected है, बट I think कहीं लग नहीं रहा है कि बाउंस की उम्मीद की जा सकती है। बट अगर कोई भी आता है तो Sell ऑन राइस की इनको सलाह रहेगी। I think seventy five, अगर सेवेंटी फाइव से लेकर एटी तक अगर स्टॉक मूव करता है, जो कि एक, एक बार हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं चार्ट्स को देख के, अगर वहाँ पे कोई भी रैली आती है तो वहाँ पे डेफिनेटली एग्जिट की सलाह रहेगी।
हम्म
अगर वहाँ से एग्जिट करते हैं तो सेम सेक्टर में अगर इनको चाहिए तो I think Edelweiss मुझे यहाँ से काफ़ी अच्छा लग रहा है। उसके बाद में जे एम फाइनेंशियल है, I F L है, काफ़ी अच्छे काउंटर है जहाँ पे निवेश कर सकते हैं। तो I think यहाँ से निकल के एक बार एडलवाइज के अंदर पोजीशन बना सकते हैं।
ओके, तो इससे एग्जिट कर लीजिए फिलहाल और एडलवाइज ये स्टॉक आपको सजेस्ट किया गया है, वहां पर आप पोजीशन बना सकते हैं। अगले दर्शक हमारे साथ पुणे से जुड़े हैं, अनीश कुमार जी ने कॉल किया है। अनीश पूछिए।
देखिए, मेरे पास L and T finance holding के two one five zero stocks हैं और एवरेज प्राइस जो है it is one forty seven. I am a long term investor, तो मेरे को बताइए कि मेरे को अक्यूमुलेट करने हैं और या आ, मतलब क्या स्ट्रेटजी रहनी चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए।
okay, बिल्कुल राय दिला देते हैं। L and T finance holding में रोहित इनकी होल्डिंग, इनका निवेश है ट्वेंटी वन फिफ्टी पर इन्होंने लिया था, averaging price one forty seven है, मुनाफा हो रहा है इनको। बट अभी आप क्या सजेस्ट करेंगे? लॉन्ग टर्म निवेशक हैं, बने रहे इस शेयर में?
I think बिल्कुल Hold करके चलना चाहिए। काफ़ी अच्छे लेवल्स पे इन्होंने स्टॉक को अकोमुलेट किया है।
हम्म
I think काफ़ी अपसाइड अभी भी स्टॉक के अंदर इंटैक्ट है। इमीडिएट अगर लेवल मैं सजेस्ट करूंगा तो टू ट्वेंटी फाइव से लेकर टू थर्टी तक के जोन में रहेगी और काफ़ी अच्छा वन साइड हम लोग ने मोमेंट देखा है ऑल एन बी एफ सी के अंदर। आप एल एन टी फाइनेंस ले लीजिए, डी एच एफ ले लीजिए, तो I think हम लोग as an as an bonanza हम लोग uh, पूरे एन बी एफ सी sector पे ही हम लोग बुलिश है, तो बिल्कुल Hold की सलाह रहेगी स्टॉक के अंदर। एक बार इनको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस जो है मेंटेन करके चलना चाहिए। एक वन एटी फाइव का ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलिए एल एन टी के अंदर, और अगर वो कट जाता है तो फिर एक बार अपना मुनाफा वसूल कीजिए।
हम्म
अगर जब तक नहीं कटता है तब तक ऊपर की तरफ इसमें एक अपसाइड बना रहेगा काउंटर के अंदर। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर कह रहे हैं कि इनको एज इन लंबे के समय के लिए इन्वेस्ट किया तो बिल्कुल Hold करके चलना चाहिए। I think यहाँ से अगर एक साल और डेढ़ साल का भी नजरिया रखते हैं तो काफ़ी अच्छा है लेवल्स। I think two seventy से लेकर टू एटी तक के भी लेवल इनको एल एन टी फाइनेंस के अंदर देखने को मिल सकते हैं आने वाले समय में। Hold करके चलिए।
ओके ओके तो Hold करने की राय एल एन टी फाइनेंस में। फेसबुक के जरिए भी हमारे पास काफ़ी सारे मैसेज आ रहे हैं। एक मैसेज अहमदाबाद से आया है, चिंतन जी ने हमें मैसेज किया है और इनका जो सवाल है वो है एच पी एल इलेक्ट्रॉनिक पर। एच पी एल इलेक्ट्रॉनिक्स के इन्होंने सत्तर शेयर्स ले लिए हैं, दो सौ दो के भाव पर ले लिया है और नुकसान इनको काफ़ी हो चुका है यहाँ पर। इस पर क्या सजेस्ट करेंगे रोहित? और एक और सवाल ले लेते हैं सौरभ झा जी का। इनकी जो होल्डिंग है वो ओ एन जी सी में है, पाँच हज़ार शेयर्स एक सौ सत्तानवे के लेवल्स पर इन्होंने लिए हैं। O N G C and H P L electronic, क्या सजेस्ट करेंगे आप इन दोनों को ही शेयरों में?
H P L electronic I think काफ़ी ऊपर की इनकी खरीद है और करंट लेवल्स का अगर हम लोग देखें तो one thirty five one thirty six का लेवल चल रहा है।
हम्म
स्टॉक के अंदर हम लोग I think bounce as in एक ब्रेकआउट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। One forty one one forty two एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है स्टॉक के अंदर। अगर ये ब्रेक कर जाएगा स्टॉक तो I think यहाँ से हम लोग एक बार उम्मीद की जा सकती है कि स्टॉक जो रहेगा करीब करीब यहाँ से एक बाउंस लेके वन सेवेंटी तक के लेवल तक जा सकता है। I think one seventy का लेवल इनको देखना पड़ेगा। अगर वहाँ पे स्टॉक सस्टेन करता है तो हम लोग बाद में एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि तेजी बरकरार रहेगी।
ओके
अगर वो लेवल वहाँ पे सस्टेन नहीं करता है वन सेवेंटी का तो वहाँ से एक बार हम लोग वापस देखेंगे कि स्टॉक काउंटर के अंदर प्रॉफिट बुकिंग हो तो इनको पहले तो लेवल्स देखने पड़ेंगे क्लोजली। अगर वन फोर्टी टू ब्रेक कर जाता है तो वन सेवेंटी का टारगेट इंटैक्ट रहेगा। अगर वन सेवेंटी के ऊपर सस्टेन करता है तो इनका रेट इनको देखने को मिलेगा। तो I think एक बार Hold करके चलिए। स्टॉप लॉस I think इसमें मैं इनको अगर सजेस्ट करना चाहूँ तो एक सौ दस एक सौ पंद्रह के करीब करीब के बीच में एक बार स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलना पड़ेगा एच पी एल के अंदर।
हम्म हम्म
और दूसरा जो आपका काउंटर है O N G C, I think यहाँ पर भी हम लोग ने काफ़ी एक अच्छा प्रॉफिट बुकिंग काउंटर के अंदर देखी है। तो I think यहाँ से एक बार बाउंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
हम्म
अगर आज के सेशन में भी देखें तो थोड़ा बहुत हम लोग ने कल के सेशन में हम लोग को बाउंस देखा था, बट आज के सेशन में वापस प्रॉफिट बुकिंग दिखी है। तो I think एक बार Hold करके चल सकते हैं। ओ एन जी सी भी I think one eighty के टारगेट के लिए बैठ सकते हैं, बट और स्टॉप लॉस जो रहेगा ओ एन जी सी के अंदर इनको करीब करीब वन फिफ्टी फाइव के बीच वन फिफ्टी फाइव के नीचे लगाना पड़ेगा और एक सौ अस्सी रुपये के टारगेट इनको देखने को मिलेंगे।
हम्म
इनका रेट थोड़ा ऊपरी है, बट समय देना पड़ेगा इनको इन्वेस्टमेंट के लिए, Hold करके चल सकते हैं दोनों स्टॉक।
हम्म हम्म तो ओ एन जी सी में जो निवेश है उसमें समय देने की ज़रूरत है, लेकिन स्टॉप लॉस जरूर लगाइए एक सौ पचपन का। और एच पी एल इलेक्ट्रॉनिक में भी स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगाने की राय, एक सौ दस एक सौ पंद्रह का स्टॉप लॉस लगाने की राय होगी एच पी एल इलेक्ट्रॉनिक में। आ, फटाफट से दो फेसबुक कॉलर्स और ले लेते हैं। मैसेज हमें आया है नरेंद्र का, आ, इनकी जो खरीद है वो इन्फोसिस में है, पचास शेयर्स इन्होंने ग्यारह सौ के लेवल्स पर ले लिए हैं। आ, नुकसान हो रहा है इनको काफ़ी यहाँ पर। और दूसरा सवाल भी ले लेते हैं प्रशांत का, और इनका जो सवाल है वो विवीमेड लैब्स पर है। विवीमेड लैब्स के इन्होंने पचास शेयर्स एक सौ सात के लेवल पर ले लिए हैं। हाल ही की खरीद लग रही है इस स्टॉक में। इन दोनों शेयर पर क्या राय देंगे आप रोहित, और इन्फोसिस खास करके क्या Hold करें इस स्टॉक को या एग्जिट कर लें?
अगर इन्फोसिस की बात करें तो हम लोग ने इसकी काफ़ी खबरों में रहा है, रुझान में रहा है स्टॉक। इसका बायबैक का भी हम लोग का न्यूज़ आया तो जो ग्यारह सौ पचास के करीब करीब बायबैक के लिए भी <clears throat> इन, इनका न्यूज़ आ रहा था।
हम्म
I think अगर टेक्निकली बात करें तो स्टॉक नौ सौ रुपये के नीचे वीक लगता है। Until unless holding nine hundred rupees we may expect कि यहाँ से स्टॉक में एक बार तेजी है एक हज़ार साठ ग्यारह सौ रुपये के लिए, बट इनका थोड़ा ऊपरी लेवल का बाइंग है। तो I think मेरे ख्याल में जब तक नौ सौ रुपये के नीचे अगर दिन को थोड़ा समय देना पड़ेगा, अगर नौ सौ के नीचे अगर सस्टेन करता है कंटिन्यूसली तो I think exit की सलाह रहेगी इन्फोसिस के अंदर। बट अगर नौ सौ के ऊपर ट्रेड करता है काउंटर तो I think एक बार उम्मीद की जा सकती है कि ग्यारह सौ के लेवल इनको देखने को मिले। बट हालांकि मैं ज़्यादा बुलिश नहीं हूँ इन्फोसिस के अंदर, बट दो खबरों के चलते एक बार इसमें हम लोग बाउंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं काउंटर के अंदर, इन्फोसिस के अंदर।
ओके हम्म
और दूसरा जो स्टॉक है वीवीमेड लैब, I think यहाँ पर इनको Hold की सलाह रहेगी। एक स्टॉप लॉस जो रहेगा इनको स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलना पड़ेगा, थोड़ा हाईली वोलेटाइल काउंटर है। तो I think एक बार सत्तानवे के स्टॉप लॉस पे ऊपर की तरफ एक सौ बीस से एक सौ बाईस रुपए के टारगेट के लिए यहाँ पे Hold करके चल सकते हैं स्टॉक के अंदर, वीवीमेड लैब के अंदर।
ओके, तो विवीमेड लैब्स में Hold करने की राय होगी। अगले दर्शक पुणे से जुड़े हैं हमारे साथ, पंकज जी ने कॉल किया है। नमस्कार पंकज जी, पूछिए।
नमस्कार। आ, मेरा एम ई पी है एक सौ सत्रह के भाव पे एक सौ क्वांटिटी।
ओके, ये कब लिया था आपने पंकज जी?
आज ही लिया हूँ।
आज ही लिया है आपने? ओके, काफी ज्यादा नुकसान हो चुका है आपको, तो आप आ, लंबे समय के लिए Hold कर सकते हैं क्या?
जी। हाँ, दो तीन महीना कर सकते हैं मैडम।
ठीक है। रोहित, एम ई पी इंफ्रा इन्होंने आज ही लिया एक सौ सत्रह के लेवल पर, और आज ही देखिए एम ई पी इंफ्रा में काफी ज्यादा छह परसेंट टूटा है ये स्टॉक आज के ट्रेडिंग सेशन में। ये Hold कर सकते हैं अगले तीन से चार महीने के लिए। आप क्या सजेस्ट करेंगे, बने रहने की राय देंगे या कोई और स्टॉक आप इनको सजेस्ट करेंगे?
I think M E P infra के अंदर एक uh, काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है एक सौ सत्रह से लेकर एक सौ बीस तक, uh, और अगर हम लोग स्टॉक इसके सपोर्ट की बात करें तो सपोर्ट काफ़ी नीचे के लेवल पे I think ninety nine hundred rupees का एक सपोर्ट है। तो I think अगर इनका ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से लिया है इन्होंने तो I think जो भी रैली आती है अगर इनका रेडी भी आता है या फिर एक सौ बीस रुपये के ऊपर स्टॉक अगर निकलता है तो ही हम लोग इसमें तेजी देख सकते हैं। तो I think एक बार एक सौ बीस रुपये के ऊपर अगर स्टॉक निकलता है तो एक बार प्रॉफिट बुक करके निकल जाए। थोड़ा technically over sold overbought zone में ट्रेड कर रहा था काउंटर, अभी थोड़ा नीचे आया तो I think एक हल्का सा प्रॉफिट बुकिंग और काउंटर को सौ रुपये के करीब करीब ढकल सकता है। बट इसमें एवरेजिंग की राय बिल्कुल भी नहीं रहेगी। एक बार नाइन्टी नाइन रुपीज़ का स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलिए स्टॉक के अंदर, और एक सौ बीस रुपये का ब्रेकआउट होता है तो एक सौ पच्चीस से एक सौ सत्ताईस रुपये तक के टारगेट उनको देखने को मिलेंगे, वहाँ पे एक बार एग्जिट कीजिए।
ओके, तो ये राय आती हुई एम ई पी इंफ्रा में। फटाफट से एक और भी दर्शक को जोड़ लेते हैं। महाराष्ट्र से स्वप्निल जी का कॉल आया है हमें। गुड इवनिंग स्वप्निल, पूछिए।
हेलो मैम, मैंने फेडरल बैंक के शेयर लिए हैं, हंड्रेड हंड्रेड शेयर है।
हम्म एक और ये आपने आज ही लिया है क्या?
नहीं नहीं मैम, वो फोर मंथ एगो लिए थे।
अच्छा, ये कब लिया था आपने इसको?
ओ फोर मंथ एगो।
ओके, और आपकी खरीद के आस पास आसपास ही ये स्टॉक का ट्रेड कर रहा है। आ, बने रहना चाह रहे हैं स्टॉक में?
हाँ, yes.
Okay. Rohit, federal bank इनकी खरीद जो थी वो एक सौ ग्यारह की थी और इनकी खरीद के आसपास ही ट्रेड कर रहा है। चार महीने पहले इन्होंने लिया था, ज़्यादा कुछ गेन इनको हो नहीं रहा है इस वक्त। अभी क्या सजेस्ट करेंगे आप, इस लेवल पर बने रहने की राय देंगे?
पूजा, अगर फेडरल बैंक के चार्ट्स की अगर बात करें तो एक स्टॉक जो है रेंज में ट्रेड कर रहा है, वन ट्वेंटी ऊपर की तरफ और हंड्रेड नीचे की तरफ।
हम्म
I think बीस रुपए के रेंज में ही स्टॉक काफ़ी टाइम से ट्रेड कर रहा है। बट अगर करंट लेवल्स की बात करें तो एक सौ बारह एक सौ तेरह एक इमीडिएट रेजिस्टेंस है स्टॉक के अंदर। अगर ये निकल जाता तो उसके ऊपर का जो रेजिस्टेंस रहेगा वन ट्वेंटी रहेगा। अगर बट ओवरऑल हम लोग को ये देखना पड़ेगा कि अगर स्टॉक वन ट्वेंटी का रेजिस्टेंस अगर ब्रेक कर पाता है तो ही इसमें ओवरऑल तेजी देखने को मिलेगी, अदरवाइज वापस हम लोग एक बार देख सकते हैं कि स्टॉक वापस सौ रुपये तक लुढ़क जाए। तो I think एक बार सौ रुपये का स्टॉप लॉस Hold करना चाहिए, एक सौ बीस का लेवल क्लोजली वॉच करना चाहिए इनको। अगर एक सौ बीस के ऊपर निकलता तो डेफिनेटली एक सौ पैंतीस से एक सौ चालीस रुपये तक टारगेट इसमें इंटैक्ट हो जाएंगे। तो एक बार एक सौ रुपये के स्टॉप लॉस पे Hold करके चलिए।
ओके, सौ रुपये का स्टॉप लॉस आपको बताया गया है, स्टॉप लॉस के साथ Hold करने की राय होगी। एक सौ बीस का लेवल अगर क्रॉस करता है तो अच्छी रैली फेडरल बैंक में देखने को मिल सकती है। चलिए Market Roundup में बस इतना ही। रोहित, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और जितने भी क्वेरीज थी उन्हें एड्रेस करने के लिए। फिलहाल वक्त है Market Roundup को समेटने का, लेकिन खबरों का लगा, सिलसिला लगातार जारी रहेगा। आप कहीं मत जाइए, जुड़े रहिए Zee Business के साथ। नमस्कार।